नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका rkclassess में। दोस्तों, आज की क्लास में हम लोग अमेरिका तालिबान संबंध जो समझौते हुए उसके बारे में जानेंगे और इन समझौतों का भारत पर क्या प्रभाव पड़ेगा उसे भी देखेंगे। ये करंट अफेयर से रिलेटेड टॉपिक है, आप इसे अच्छे से तैयार करें और लगातार जो है हम लोग समय-समय पर करंट अफेयर्स को कवर कर रहे हैं। महत्वपूर्ण जो टॉपिक्स बनते हैं उन सभी को हम लोग देख रहे हैं। दोस्तों, अगर आपने उसे नहीं देखा है तो उसे आप मेंस के प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। इसका पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, आप उसे भी ज्वाइन करें। इसके अलावा स्टैटिक्स का जो लाइव क्लास चल रहा है उसमें आप जुड़ें, उसमें जो आपको बताया जाता है उसको नोट्स बनाएं, रिवीजन करें। दो चार क्लास के बाद आपको पीडीएफ के तौर पर सवाल भेज दिया जाएगा ग्रुप में, आप उसे बनाएं, सबमिट करें। देखिए आपको निश्चित ही इन सभी चीज़ों से फ़ायदा होगा। इसके अलावा दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो उसे लाइक करें, उसे अधिक से अधिक शेयर करें ताकि हमें और ज़्यादा मोटिवेशन मिले। ये शुरुआती है हमारा लाइव का, कोई प्रोग्राम नहीं था, लाइव जो लाइव क्लास हो रहा है उसमें थोड़ी समस्या आ रही है, कुछ मेरे दोस्तों को वीडियो क्लियर नहीं हो रहा, लाइटिंग प्रॉब्लम है, उन सभी को धीरे-धीरे सुधार किया जाएगा। आप सहयोग बनाए रखें। लॉकडाउन की समाप्ति के बाद इन सभी समस्याओं से हम लोग ऊपर निकल जाएंगे। अभी थोड़ी समस्या है, आपको पता है, इसलिए थोड़ा मैनेज करें। चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का टॉपिक, अमेरिका तालिबान समझौता, भारत पर इसका प्रभाव। दोस्तों, इसे पॉइंट वाइज सटीक शब्दों में लिखा गया है। देखिए, लंबे संघर्षों के बाद अमेरिका तालिबान जो है ये दोनों समझौता के लिए तैयार हुए। यह समझौता जो है अमेरिका और तालिबान के बीच कतर में हुआ, पूछ सकता है वन लाइनर एग्जाम में, ठीक है। कतर में यह समझौता संपन्न हुआ। भारत समेत दुनिया के 30 देशों के प्रतिनिधि, प्रतिनिधि ने इस शांति समझौते में भाग लिया या इस शांति समझौते के ये 30 देश गवाह बने।
अब जानेंगे कि समझौते में मुख्य बिंदु क्या-क्या, किन-किन बातों पर समझौता किया गया। तो देखिए, दोनों देशों के बीच निम्नलिखित समझौते हुए। क्या है ये समझौते, देखते हैं इसे। अमेरिका ने 14 महीने के अंदर, 14 महीने के भीतर अफगानिस्तान से अपने सैन्य बलों को वापस बुलाने हेतु सहमति जताई है। अमेरिका ने कहा कि वह अगले 14 महीने के अंदर अफगानिस्तान में जो अमेरिकी सेना है उसे वह वापस बुला लेगा। इसके अलावा देखिए, तालिबानी जो नेता हैं उन पर लगे प्रतिबंध जो कि संयुक्त राष्ट्र के द्वारा लगाए गए हैं और अमेरिका ने लगाए हैं, इन प्रतिबंधों को हटाने की भी घोषणा अमेरिका के द्वारा की गई है। वहीं अगला जो समझौता हुआ है यह है, दोनों ने एक दूसरे के सोल्जर या आतंकवादी को जो कब्जा बना के रखा है इनकी रिहाई पर भी सहमति बनी। कैदियों के आपसी रिहाई की सहमति बनी तालिबान और अमेरिका के बीच। इसके अलावा तालिबान ने कहा है कि वह अलकायदा एवं अन्य विदेशी आतंकवादी संगठनों से संपर्क तोड़ेगा, या तालिबान जो है आतंकवादी संगठनों से संपर्क तोड़ने हेतु राजी हुआ है। यह समझौता कहाँ तक आगे जाके सत्य होगा ये तो बात की बात है। इसके अलावा तालिबान ने यह भी माना है कि वह अफगानिस्तान की भूमि का आतंकवादी गतिविधि हेतु न प्रयोग करेगा और न ही करने देगा। देखिए, इन शांति ये जो अमेरिका और तालिबान के समझौते हुए, इस समझौते से भारत को बाहर रखा गया है, अर्थात इस समझौते की सफलता भारत के लिए खतरा साबित हो सकती है। अर्थात अमेरिका ने जो है कहीं ना कहीं जो है भारत हित को इसमें ध्यान नहीं रखा, क्योंकि जो अलकायदा की बात की गई, लेकिन पाकिस्तान से संबंधित जो भी संगठन है उनसे उसके बारे में कोई भी चर्चा इस समझौते में नहीं किया गया है। अब देखिए, इतने सारे समझौते तो हुए अमेरिका और तालिबान के बीच, अब इन समझौतों का भारत पर क्या असर पड़ेगा उसे जानते हैं। देखिए, अफगानिस्तान में तालिबान के प्रभाव बढ़ने पर वहाँ की सरकार पर इसका प्रभाव बढ़ेगा। स्वाभाविक है कि यदि अफगानिस्तान में तालिबान का प्रभाव बढ़ता है तो वहाँ की जो तत्कालीन सरकार है वह प्रभावित होगी और इससे भारत की अफगानिस्तान में चल रही कई विकास परियोजना जो है प्रभावित होगी, क्योंकि भारत जो है अफगानिस्तान में 100 से अधिक परियोजनाओं पर कार्य कर रहा है। अब देखिए, वर्तमान सरकार जो है अफगानिस्तान की, उसका संबंध भारत के साथ अच्छा है और जब अफगानिस्तान में तालिबान जो है इसकी स्थिति मजबूत होगी तो निश्चित ही तालिबान और पाकिस्तान का संबंध काफ़ी गहरा है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पाकिस्तान और तालिबान का संबंध गहरा है तो उस समय भारत से उसका संबंध जो है अच्छा नहीं हो सकता। इसलिए जो है भारत की वहाँ कार्य कर रही जो परियोजनाएँ हैं वह प्रभावित होगी। इसके अलावा देखिए, ईरान में जो चाबहार पोर्ट का विकास भारत के द्वारा किया गया, जिसमें भारत ने बहुत बड़ा निवेश किया है और यह निवेश इसलिए किया गया था ताकि अफगानिस्तान, मध्य एशिया, रूस और यूरोप के देशों से व्यापार एवं उन देशों से संबंध में सुधार हो। और कहीं न कहीं यह जो परियोजना है, इस परियोजना को चीन की OBOR का काट माना जाता है। अब देखिए, ये एक टर्म आया चीन की OBOR, बहुत ही महत्वपूर्ण है यह। इसका वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाके आप देख लें कि चीन की वन बेल्ट वन रोड जो परियोजना है यह क्या है, इससे भारत को क्या नुकसान हो सकते हैं, इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अब देखिए, ऐसे में यदि तालिबान सत्ता में आता है तो भारत का निवेश, भारत की जो परियोजनाएँ हैं और संबंध सुधार की जो मंशा थी वह प्रभावित होगा। अगला देखिए, अमेरिकी फौजों के वापस जाने के बाद जब अमेरिकी फौज तालिबान अफगानिस्तान से चले जाएंगे तो तालिबान जो है पुनः अपनी जड़ को मजबूत कर सकता है और उसे मजबूत करने का मौका भी मिलेगा और इसे रोकने के लिए कोई भी बड़ी ताकत अफगानिस्तान में मौजूद नहीं रहेगी।
तो वह अपनी जो स्थिति है तालिबान आसानी से मजबूत कर लेगा। ऐसे हालात में देखिए वहाँ की सरकार जो है प्रभावित होगी। हो सकता है कि अफगान सरकार के खिलाफ तालिबान जो है यह युद्ध की घोषणा कर दे। दूसरी जो सबसे बड़ी समस्या है भारत के लिए, देखिए तालिबान को डायरेक्ट इनडायरेक्ट रूप से पाकिस्तान को मिलने वाला जो सैन्य समर्थन है, यह जो है अफगानिस्तान और भारत हेतु चिंता का विषय है। ठीक है दोस्तों, क्योंकि पाकिस्तान के द्वारा सालों से तालिबान को समर्थन दिया जा रहा है, इसलिए तालिबान का झुकाव जो है पाकिस्तान की ओर ज़्यादा है। अब देखिए, पाकिस्तान द्वारा तालिबान की मदद से कश्मीर में आतंकी घटना को अंजाम दिया जा सकता है, क्योंकि अमेरिका और तालिबान में जो समझौते हुए उनमें इन मुद्दों को बाहर रखा गया है। देखिए, ये जो अमेरिका और तालिबान के बीच समझौता हुआ, इस समझौते में पाकिस्तान की भूमिका अहम रही है। क्यों अहम रही? क्योंकि पाकिस्तान चाहता था कि उसके आसपास के देशों में अमेरिकी सेना का प्रभाव ना बढ़े और उसकी कार्यविधि या उसके द्वारा जो कार्य किए जाते हैं उसमें किसी का दबाव ना रहे। अगला जो समस्या है, देखिए, यदि अफगानिस्तान में तालिबान की स्थिति मजबूत होती है तो वह पाकिस्तान की मदद से मौजूदा सरकार को हटाने की कोशिश करेगा और पाकिस्तान भी इसमें पूर्ण सहयोग देगा। क्यों पूर्ण सहयोग देगा? क्योंकि पाकिस्तान के संबंध जो हैं ये वर्तमान में जो है अफगानिस्तान की जो सरकार है उससे अच्छे नहीं हैं, क्योंकि अफगानिस्तान की सरकार ने हमेशा पाकिस्तान का विरोध किया है। और विरोध क्यों किया? क्योंकि अब पाकिस्तान जो है ये तालिबान को सपोर्ट करता है। और जब अफगानिस्तान की जो वर्तमान सरकार है इसमें बदलाव होता है तो कहीं ना कहीं बनने वाली सरकार पाकिस्तान की कठपुतली साबित होगी, जो कि भारत के लिए एक चिंता का विषय है। अब देखिए, ऐसी स्थिति में भारत के लिए आगे की राह क्या हो सकती है? तो भारत को अपनी सुरक्षा जरूरतों की समीक्षा करनी चाहिए और भारतीय उपमहाद्वीप में सुरक्षा व्यवस्था को सुनिश्चित करना आवश्यक है, ताकि भारत किसी भी समय किसी भी परिस्थिति के लिए हमेशा तैयार रहे और यदि कोई भी घटना घटित हो उससे पहले ही उसे रोका जा सके। वहीं अफगानिस्तान के अंदरूनी मामले में दखल न देने की नीति पर कार्य करना आवश्यक है। जब तक कि भारत पर उसका प्रभाव ना पड़े तब तक भारत जो है अफगानिस्तान के अंदरूनी मामलों में जो है दखल ना दे और अफगानिस्तान की हर संभव मदद हेतु तैयार रहे ताकि उसके बुनियादी ढांचों में सुधार हो। हो सकता है कि तालिबान में वाकई में बदलाव आया हो, वे विकास कार्य चाहते हो, तो यह सारी जो संभावनाएं हैं, जो राहें हैं, इसे पूर्णतः जो है सही आप इस तरह से समझें कि यह सारी योजनाएं जो है कार्य करेगी ही, ये कोई आवश्यक नहीं है। खैर, इतनी बातों को इस टॉपिक पर लिखा जा सकता है। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, वीडियो को लाइक करें, अधिक से अधिक शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। रिवीजन करते रहें। धन्यवाद।